Hello friends, I am Apriti, welcome back to our channel plantss space. सबसे पहले आज आप सभी को धनतेरस पर्व की हार्दिक शुभकामनाएं। आज हम आपसे एक दुर्लभ चीज़ शेयर करने वाले हैं। उससे पहले ये प्लूमेरिया की लीव्स हैं, इन पर काले धब्बे आपको दिखाई दे रहे होंगे, यानी Black Spots ये हैं। तो इस पर एक वीडियो, वीडियो नंबर 807 हमने शेयर की हुई है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप वीडियो ज़रूर चेक कीजिए कि ऐसा क्यों होता है। तो ये दो तरह की प्लूमेरिया हैं और जो थर्ड है वो नाग चंपा हमारे पास है, जो कि प्लूमेरिया पुडिका है। तो अभी फ़िलहाल ये जो दो हैं, इसमें एक की पत्तियां इस तरह से नुकीली हैं, यानी पॉइंटेड लीव्स हैं, और जो दूसरी है इसमें कम नुकीली पत्तियां होती हैं, यानी हल्का सा ये गोल होती हैं। तो इस तरह से इनकी पत्तियों से पहचान की जा सकती है। दो तरह के फ्लावर्स आते हैं, इनसे रिलेटेड वीडियोस आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ज़रूर चेक कीजिए। तो आज हमें प्लूमेरिया यानी चंपा के plant पर कुछ ऐसा दिखाई दिया जो कि देखकर बहुत आश्चर्य हुआ, क्योंकि आज से पहले हमने ये नहीं देखा था। और आप भी ज़रूर बताइएगा कि आपने आज से पहले ये देखा था या नहीं देखा था। तो जो हमारा ये वाला plant है, यानी कि दो तरह के फ्लावर्स हैं, एक तो दूसरा प्लूमेरिया है और एक ये वाइट वाला प्लूमेरिया है, जिसमें येलोनेस कम होती है। जो पॉइंटेड लीव्स वाला है उसमें पीलापन ज़्यादा होता है फूल में और फूल ज़्यादा मोटा होता है, यानी पेटल्स थोड़ी थिक होती हैं। और जो ये वाला फ्लावर है इसमें थोड़ी पेटल्स हल्की होती हैं, लाइट होती हैं और इसमें येलोनेस थोड़ी कम होती है। तो अभी इसका सीज़न जा रहा है, सर्दियों में ये फ्लावर्स नहीं देगा हमारे यहाँ पर, और कुछ कलियाँ अभी भी आ रही हैं। तो लगभग ये अप्रैल से हमारे यहाँ लगातार फ्लावर्स देता जा रहा है plant. समर और रेनी सीज़न यानी गर्मी और बारिश के मौसम में ये plant फ्लावरिंग करता है, और जहाँ पर सर्दियों में टेम्परेचर ज़्यादा नीचे नहीं जाता है वहाँ पर भी ये फ्लावरिंग करता रहता है। तो अभी इसका सीज़न जाने वाला है। तो जो हमें plant पर दिखाई दिया वो है कुछ ये। सबसे पहले एकदम से जब नज़र पड़ी तो ऐसा लगा ये कैटरपिलर है, क्योंकि प्लूमेरिया plant पर कभी भी इस तरह की चीज़ हमने नहीं देखी थी। और plant ज़्यादा पुराना भी नहीं है, कटिंग से ग्रो किया हुआ plant था। लगभग इसका ये थर्ड ईयर है, तीसरा साल है। और हमें ये देखकर बहुत ही ज़्यादा खुशी हुई क्योंकि इस पर सीड पॉड बन रहा है। और आपने चंपा पर सीड पॉड बहुत ही कम देखा होगा, आपने आसपास अगर कहीं बड़े पेड़ भी लगे हुए होंगे उन पे भी सीड पॉड नहीं बनता है। तो ये एक आश्चर्य की ही बात है। ये सीड पॉड कुछ कुछ अडेनियम की तरह ही होता है और इसको धागे से बांध कर रखना चाहिए, नहीं तो ये फलियां खुल जाती हैं। तो अभी ग्रीन है, अभी फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन जब ये पक जाएगा तो फिर इस पर फ़र्क पड़ेगा और ये खुल जाएगा और सारे सीड्स खो जाएंगे। तो हमें ये खुशखबरी आपसे शेयर करनी थी। और एक बात और कि कुछ लोग जो हैं, जैसे हमने सुना है, इसको बहुत अच्छा मानते हैं, बहुत शुभ मानते हैं। प्लूमेरिया का सीड यानी चंपा का बीज देखना, इसकी फली देखना इसको बहुत अच्छा माना जाता है और हमें इस बात की बहुत खुशी है, इसीलिए आज धनतेरस के मौके पर ये फली हमें आपसे शेयर करनी थी और इसलिए भी शेयर करनी थी, पता नहीं बंदर इसको रहने देंगे या नहीं रहने देंगे, तो जल्दी से इसको आपसे शेयर कर दिया। और जो ये फ्लावर स्पाइक होती है, इसी में ही ये सीड पॉड बनता है, यानी ये फली बनकर तैयार होती है। और हमें, हम अपने आप को बहुत खुश नसीब समझ रहे हैं कि थर्ड ईयर में ही हमें ये फली देखने के लिए मिल गई। आज से पहले हमने बड़े-बड़े पेड़ों पर भी ये फली नहीं देखी थी। हम खुश इसलिए नहीं हैं कि हमारे plant पर फली आ गई है, सीड पॉड बन गया है, तो अब हमारे पास धन आने वाला है। धन बिना मेहनत के बिल्कुल नहीं आता है। जब तक आप मेहनत नहीं करेंगे तब तक आपको उसका फल भी नहीं मिलेगा, इसीलिए मेहनत करनी बहुत ज़रूरी है, तभी आपको धन की प्राप्ति भी होगी। हमें खुशी इस बात की है कि हमारे plant पर सीड पॉड आया है, यानी चंपा का फल बना है, उसमें सीड्स बनेंगे, जो कि हम plant लवर हैं, आप सभी जानते हैं। और जब भी हमारे plant में कुछ नया होता है हमें बहुत खुशी होती है। हमने ट्रम्पेट वाइन का भी सीड पॉड शेयर किया है और मधुमालती यानी Rangoon Creeper का सीड पॉड भी शेयर किया है। तो ज़्यादातर plants पर हमारे यहाँ सीड पॉड बन ही जाते हैं और शायद ये मदर नेचर की ब्लेसिंग है, प्रकृति का आशीर्वाद है हमारे लिए। तो बस यही आपसे शेयर करना था। और अगर इसको बंदर रहने देते हैं यानी नहीं तोड़ते हैं तो इसका Result भी हम आपसे ज़रूर शेयर करेंगे। वैसे तो प्लूमेरिया कटिंग से इजीली ग्रो हो जाता है, प्रोपेगेशन बहुत आसान है कटिंग से, लेकिन फिर भी सीड पॉड जब हमें हमारे plant में मिल गया है तो खुशी काफ़ी हुई है। आप भी ज़रूर बताइएगा आपने ये सीड पॉड पहले देखा है या नहीं देखा है। और ये हमारे यहाँ पर अपराजिता पर भी अभी लास्ट फ्लावरिंग हो रही है सीज़न की, ये लगभग लास्ट फ्लावरिंग ही है, क्योंकि अब जैसे जैसे टेम्परेचर कम होगा वैसे वैसे ये plant फ्लावरिंग भी कम कर देगा, बंद कर देगा और इसकी सभी पत्तियाँ झड़ जाएंगी पीली होकर और फिर ये सूखा हुआ दिखाई देगा। लेकिन उसको हटाना नहीं है, उसको लगा रहने देना है। वो फरवरी मार्च में उसमें न्यू ग्रोथ दोबारा होगी। इस पर भी हम कई वीडियोस पहले शेयर कर चुके हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप ज़रूर चेक कीजिए। और कोई क्वेरी है, क्वेश्चन है तो ज़रूर पूछिए। वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइए। Thank you.